इजराइल फिलिस्तीन को लेकर लगातार सोशल मीडिया पर जंग छिड़ा हुआ है। भारत के तमाम वो सवर्ण पत्रकार जो मणिपुर नहीं जा सके वो इजराइल जा चुके हैं और यही बात इस देश का मुस्लिम समाज पूछ रहा है कि मणिपुर तो हमारे देश में था, वीज़ा भी नहीं लगता है, आप वहाँ जा सकते थे, लेकिन आप इजराइल जा रहे हैं, रिपोर्टिंग कर रहे हैं, मणिपुर क्यों नहीं गए? वहीं सोचिए कि किस तरह से जो राइट विंग है वो भारतीय मुसलमानों को कटघरे में खड़ा कर रहा है। इजराइल, फिलिस्तीन, हमास, ये सब युद्ध हो रहा है, हम लोग सिर्फ आपको खबर बता रहे हैं, लेकिन सवाल है कि दुनिया भर में जो होता है उस पर सब लोग अपनी प्रतिक्रिया देते हैं। कुछ लोग यहाँ के जो बीजेपी समर्थक हैं, जो राइट विंग हैं, वो इजराइल के साथ खड़े दिख रहे हैं। वहीं जो मुस्लिम समाज की सिंपैथी है वो फिलिस्तीन के साथ है। तो इसमें गड़बड़ क्या है? फिलिस्तीन युद्ध में रूस ने भी अब फिलिस्तीन का साथ देना शुरू कर दिया है। वहीं तुर्की ऑलरेडी बोल चुका है, अमेरिका सीधे सीधे इजराइल के साथ खड़ा है, तो ईरान हो, तुर्की हो और तमाम मुस्लिम लेबनान युद्ध में शामिल हो गया है, तो बहुत ही खतरनाक नतीजे पर पहुंच गया है। तो क्या है पूरा मसला आपको बताएंगे और जिससे साफ हो जाएगा कि इस युद्ध से कितना नुकसान हो रहा है। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं national dastak. सोचिए, पूरी दुनिया दो टुकड़ों में बट गई है, लेकिन सबसे जो बड़ी बात है, पूरी दुनिया की जो मुस्लिम कम्युनिटी है वो फिलिस्तीन के साथ खड़ा है। वही लोग हमास को सही नहीं ठहरा रहे, हमास की निंदा कर रहे हैं, लेकिन वो गाज़ा पट्टी में रहने वाले लोग और फिलिस्तीनियों के साथ खड़े हैं। एक नक्शा, तुर्की के जो राष्ट्रपति है एर्दोगन, उनका एक नक्शा किस तरह से फिलिस्तीन पहले बड़ा था, फिर बाद में और उसका कब्जा हुआ, फिर कब्जा हुआ, फिर कब्जा हुआ। पहले की जो भारत की विदेश नीति थी उसमें फिलिस्तीन के साथ भारत खड़ा होता था। यासर अराफात का वो लंबा दौर है। रामल्ला भी गए थे प्रधानमंत्री मोदी, जो फिलिस्तीन में आता है, भारत के पहले प्रधानमंत्री जिन्होंने रामल्ला का दौरा किया है। अटल बिहारी वाजपेयी भी फिलिस्तीन के साथ खड़े होते थे, लेकिन फिलहाल भारत सरकार इजराइल के साथ खड़ा है। लेकिन सोशल मीडिया पर जब आप देखेंगे तो भारत के जो मुसलमान हैं वो फिलिस्तीन के साथ खड़े हैं, हमास के साथ मैं नहीं कह रहा हूँ, फिलिस्तीन के साथ खड़े हैं, जो फिलिस्तीन के नागरिक हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस युद्ध में अस्पताल पर हमले हो रहे हैं, पानी रोक दिया गया है, जो जनसत्ता की रिपोर्ट है, ईंधन रोक दिया गया है, लास्ट पावर प्लांट भी जो फिलिस्तीन का है वो बंद हो गया है गाजा पट्टी का, पानी, खाना, मेडिकल फैसिलिटीज सब रोक दिया गया है। ह्यूमन राइट्स कमीशन ने गलियारे की मांग की थी, उसको लेकर भी इजराइल ने मना कर दिया है। कहा जा रहा है कि इजराइल जो है वो ज़मीनी हमला भी कर सकता है। अमेरिका के विदेश मंत्री खुद इजराइल पहुंचे हैं, वहां से हथियारों की बड़ी खेप भी मिली है। लेकिन सबसे चौंकाने वाली बात है, रूस के राष्ट्रपति ने फिलिस्तीन के साथ अपना वादा निभाया है। वहीं इजराइल के चारों तरफ का जो इलाका है, एक तरफ लेबनान है, वो फ़िलिस्तीन के साथ खड़ा हो रहा है। सीरिया के बारे में कहा जा रहा है कि वो भी इन्वॉल्व है, वो फ़िलिस्तीन के साथ खड़ा हो रहा है। ईरान फ़िलिस्तीन, तो लेबनान, सीरिया, ईरान जो है वो फ़िलिस्तीन के साथ खड़ा हो रहा है। अगर रूस ने फ़िलिस्तीन का मदद करना शुरू कर दिया तो फिर इजराइल की मुश्किलें बढ़ जाएंगी। तो सोचिए अमेरिका को पूरा, सोचिए अमेरिका को आना पड़ेगा। सोचिए जो नक्शा है ईरान का उसमें आपको देखना पड़ेगा कि जो मेडिटेरेनियन सागर है उसमें जो है आना पड़ेगा अमेरिका को, और अमेरिका काफ़ी दूर है। लेकिन जो इजराइल के चारों तरफ से जो देश हैं वो मुस्लिम कंट्री हैं, वो मुसलमानों की संख्या वहाँ ज़्यादा है, चाहे तुर्की हो, चाहे लेबनान हो, चाहे सीरिया हो, चाहे ईरान हो, इन देशों से तो ये मुश्किलें बढ़ सकती है। वहीं इंग्लैंड हो, अमेरिका हो, फ्रांस हो, यूरोप के तमाम कंट्रियों में मुस्लिम कम्युनिटी के लोग फ़िलिस्तीन के पक्ष में निकले हैं। इंग्लैंड के तो विदेश मंत्री ने कहा है कि सख्ती से पुलिस निपटे। भारत के मुस्लिम समाज के भी जो युवा हैं वो फ़िलिस्तीन के लोगों पर हो रहे हिंसा के खिलाफ लिख रहे हैं। सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस पे सब अपनी बात रखते हैं। तो भारत के जो मुस्लिम कम्युनिटी के जो सोशल मीडिया पर एक्टिव लोग हैं वो वहाँ के बच्चों की तस्वीरें शेयर कर रहे हैं जो हम नहीं दिखा सकते हैं, अस्पतालों के बारे में लिख रहे हैं, जो फ़िलिस्तीन पर जो अत्याचार हुए हैं उसके बारे में भी लिख रहे हैं। वहीं जो बीजेपी समर्थक हैं, जो सरकार समर्थक हैं, जो राइट विंग समर्थक है, आरएसएस समर्थक हैं, वो लगातार इजराइल के साथ खड़े हैं। तो ताज़ा अपडेट ये है कि रूस के आने के बाद खेल बदल गया है। रूस और चीन का एक, एक कमिटमेंट है आज के डेट में, दोनों बहुत करीब हैं। एशिया के दो जो ताकतवर देश हैं, खासकर टेक्नोलॉजी के मामले में, खासकर हथियार के मामले में, वो है रूस। और रूस के साथ चीन का कमिटमेंट है। यूक्रेन में अभी रूस खुद युद्ध कर रहा है, तो वहाँ भी चाइना उसकी मदद के साथ खड़ा। आपको सबको पता है किस तरह से हाल ही के दिन में ईरान और सऊदी अरब जो दो नॉर्थ पोल और साउथ पोल की तरह थे, जो दोनों एक दूसरे के कट्टर दुश्मन थे, उसमें भी सहमति कराने में चीन को सफलता मिली थी। लेकिन इस पूरे मामले में देखना होगा कि मिडिल ईस्ट का क्या रुख होता है, खासकर सऊदी अरब या अबू धाबी, दुबई, ये सब जो देश हैं ये अभी न्यूट्रल पोजीशन में हैं। तो जो जो ओपेक कंट्री है उसके ऊपर भी लोगों की नज़र है, उसके बाद जो मिडिल ईस्ट है उस पर भी नज़र है। लेकिन एक बात तो तय है कि रूस ने पूरा जायका बर्बाद कर दिया है इजराइल का। अमेरिका से रूस का 36 का आंकड़ा है और रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर व्लादिमीर पुतिन ने साफ साफ कहा है कि इजराइल इस मामले में इस्तेमाल हो रहा है और ये पूरा षड्यंत्र जो है वो अमेरिका रच रहा है। इस तरह के उन्होंने बयान भी दिए हैं। तो फ़िलिस्तीन और इजराइल को लेकर भारतीय मीडिया पर सबसे ज़्यादा भारत के लोग सवाल उठा रहे हैं। जो लोग मीडिया पर सवाल उठाते हैं वो उठा रहे हैं कि जो लोग मणिपुर नहीं गए वो इजराइल कैसे चले गए। वही भारतीय मीडिया फ़िलिस्तीन नहीं जा रहा है क्योंकि आ, आ, लेकिन इजराइल से सारी रिपोर्टिंग हो रही है। जैसे रूस और यूक्रेन में रूस से रिपोर्टिंग हो रही थी, वही भारतीय मीडिया वहीं लगातार कुछ ऐसे वीडियोज भी आपको पता है भारतीय मीडिया के के बारे में कि ये लोग फेक न्यूज़ ज़्यादा फैलाते हैं और इन पर एक बार नेपाल में इसी तरह से बैन लग गया था, नेपाल सरकार ने बैन लग, लगा दिया था भूकंप के दौरान। ईरान से भी रवीश कुमार, जिस तरह से रवीश कुमार ने रिपोर्ट किया कि किस तरह से ये लोग फेक खबरों को भी फैला देते हैं, तो उस तरह के हालात हैं। तो इंडियन मीडिया की साख जो है वो बिल्कुल आ, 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 उसको बट्टा लगता रहता है। आप सब जानते हैं कि खासकर इंडियन मीडिया में S C, S T, O B C, किसान कम्युनिटी के लोग नहीं हैं, एक ही कम्युनिटी के लोग हैं। तो भारतीय मीडिया पर सवाल उठ रहे हैं। वहीं अगर पब्लिक परसेप्शन की बात करेंगे तो भारत के जो नागरिक हैं वो दो हिस्सों में बटे हुए हैं और ज़्यादातर जो गैर बीजेपी समर्थक लोग हैं वो फिलहाल फ़िलिस्तीन के साथ पूरी सिंपैथी दिखा रहे हैं, लेकिन हमास का कोई समर्थन नहीं कर रहा है। ये बात बता दूं कि पूरा कंट्रोवर्सी कैसे हुआ, एक नया परसेप्शन भी फैलाया जा रहा है लगातार। चूंकि नेतन्याहू के खिलाफ नेतन्याहू के खिलाफ लगातार विपक्ष हमलावर था इजराइल में, उनके एक सुप्रीम कोर्ट पर वो कब्जा चाहते थे, जो वहाँ का सबसे बड़ा जो जुडिशियल सिस्टम पर है उसके लिए बिल ला रहे थे, तो उसके खिलाफ लंबा एक प्रदर्शन चला था तेल अवीव में, इजराइल में। उसके बाद नेतन्याहू कमज़ोर पड़ रहे थे। लोग कह रहे हैं कि ये ये पक्ष भी हो सकता है कि युद्ध कॉन्फ्लिक्ट में फंसाया जाए, क्योंकि विपक्षी दल फिलहाल नेतन्याहू के साथ एक समझौता भी हुआ है विपक्षी दल और नेतन्याहू में कि संसद में सिर्फ और सिर्फ युद्ध के पक्ष में ही कोई बिल पारित किया जाएगा, अध्यादेश कानून बनाया जा सकता है, बाकी कोई पॉलिटिकल बिल नहीं पास किया जाएगा, पॉलिटिकल बिल नहीं लाया जाएगा, कानून नहीं बनाया जाएगा। तो फिलहाल इजराइल के विपक्षी नेताओं का समर्थन बेंजामिन नेतन्याहू को मिल रहा है, माफ़ कीजिएगा नेतन्याहू, और वो लेकिन अपने देश में कमज़ोर पड़ रहे थे, लेकिन इस युद्ध की वजह से तो जानकार जो हैं, जो जो जानने वाले हैं वो कह रहे हैं कि कहीं जानबूझकर इजराइल ने इस हमले की कॉन्स्पिरेसी तो नहीं रची है, क्योंकि सवाल है कि इतना टेक्निकल है इजराइल, उसके बाद भी हमास का इतनी संख्या में घुस जाना, अंदर तक आना, उनको पता नहीं चलना, एक साथ पाँच हज़ार रॉकेट दाग देना, यहाँ तक कि चारों तरफ से इलाका सील है। उसके बाद सवाल है कि आ, आ, हमास के लोग अंदर इजराइल में कैसे इंटर हो गए, तो क्या पॉलिटिकल माइलेज के लिए, अपनी सत्ता बचाने के लिए नेतन्याहू ने ये जानबूझकर तो कॉन्स्पिरेसी नहीं रची है, इस तरह की भी लोग बातें कह रहे हैं। लेकिन एक बात तो तय है कि पूरा इजराइल की जो पूरी राजनीति है वो फ़िलिस्तीन के आसपास घूमती है। जैसे भारत की पूरी राजनीति पाकिस्तान के आसपास घूमती है, पाकिस्तान की पूरी राजनीति भारत के आसपास घूमती है, उसी तरह से इजराइल की पूरी राजनीति जो है फ़िलिस्तीन के आसपास घूमती है। तो नेतन्याहू पर इस तरह के भी आरोप लग रहे हैं। सवाल है कि उनका टेक्नोलॉजी रूप आधुनिक तकनीक है उनके पास, रडार को पढ़ने का, रॉकेट लॉन्चर को रोकने का, तो ये सब फेल कैसे हो गया और कैसे इतनी संख्या में हमास के जो लोग हैं वो घुस गए, हमास के लोग कैसे घुस गए इजराइल में, ये भी सवाल उठ रहा है। तो तमाम तरह की अटकलबाजी है, लेकिन एक बात तय है कि पूरी दुनिया के जो मुस्लिम कम्युनिटी हैं वो एकजुट हो रहे हैं। उनको लग रहा है कि फ़िलिस्तीन में चूंकि मुस्लिम आबादी है इसलिए उनके साथ अत्याचार हो रहा है। भारत में भी लोग इसी तरह से लिख रहे हैं, लेकिन पूरी दुनिया में फिलिस इजराइल के खिलाफ कम से कम मुस्लिम समाज जो है वो खड़ा हो रहा है। लेकिन अमेरिका और यूरोप के सारे देश हैं, खासकर फ्रांस, इंग्लैंड, जर्मनी, ये सब जो हैं वो खड़ा हो रहे हैं इजराइल के साथ। वहीं मुस्लिम कंट्रीज जो है वो फ़िलिस्तीन के साथ बना हुआ है, खासकर सीरिया, ईरान, आपको बता दें लेबनान। अब तो कहा जा रहा है कि I S I S भी शामिल हो रहा है। अफगानिस्तान के ने भी कहा है जो तालिबान है वो कि हम अगर हमें मौका मिला तो हम फ़िलिस्तीन के पक्ष में लड़ेंगे। तो इस तरह से दुनिया का ध्रुवीकरण हो रहा है दो टुकड़ों में, और फ़िलिस्तीन और इजराइल के युद्ध ने एक पूरे दुनिया में ये चर्चा का विषय बना हुआ है। फिलहाल भारत सरकार का क्लियर स्टैंड है वो इजराइल के साथ है। तो ताज़ा अपडेट ये था, लगभग लगभग एक हज़ार से ज़्यादा लोग लोग काल के गाल में समा चुके हैं इस देश में। पाँच दिनों से ये पूरा मामला चल रहा है इजराइल और फ़िलिस्तीन का, और भारत में भी उसको लेकर लोग बटे हुए हैं। मुस्लिम कम्युनिटी के लोग, जो जो सेकुलर लोग हैं, जो बीजेपी के न पसंद करने वाले लोग हैं, वो फ़िलिस्तीन के साथ बने हुए हैं। वहीं जो राइट विंग हैं, जो मोदी जी के समर्थक हैं या जो केंद्र सरकार के समर्थक हैं, वो फिलहाल इजराइल के साथ खड़ा होता हुआ दिख रहे हैं। तो सोशल मीडिया पर एक वॉर है, एक वॉर चल रहा है, तमाम अपडेट्स दिए जा रहे हैं, और इजराइल और फ़िलिस्तीन के बीच के युद्ध ने सब कुछ दूध का दूध और पानी का पानी कर दिया है। पूरे दुनिया के जो मुस्लिम कम्युनिटी के लोग हैं वो फ़िलहाल इस फ़िलिस्तीन के प्रति सिंपैथी दिखा रहे हैं, वो उनके साथ खड़े होते हुए दिख रहे हैं, चाहे वो किसी देश के किसी हिस्से में रह रहे हों। तो मानवता के लिए बहुत ही खतरनाक है, और इक्कीसवीं सदी में अगर युद्ध होता है तो आप समझ सकते हैं कि कितना विनाशक युद्ध होता होगा, क्योंकि आज टेक्नोलॉजी का युग है और आज के डेट में बमबारी सबसे घातक होती है। तो फिलहाल जो मुस्लिम कम्युनिटी के लोग हैं उनको लगता है कि फ़िलिस्तीनियों के साथ ज़्यादती हो रही है, अन्याय हो रहा है, अत्याचार हो रहा है। वहीं जो राइट विंग के लोग हैं वो हमास को लेकर सवाल उठा रहे हैं कि हमास एक टेरर ग्रुप है और उसी की वजह से युद्ध हो रहा है। लेकिन वही कुछ ऐसे भी लोग हैं जो कह रहे हैं कि क्या ये नेतन्याहू ने अपनी सत्ता बचाने के लिए ये राजनीतिक गेम तो नहीं किया है। तो आप लोग की क्या प्रतिक्रिया है, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। लेकिन पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो भी बहस का मुद्दा है वो फ़िलिस्तीन और इजराइल का मुद्दा है। वहीं भारतीय पत्रकारों पर भारत के लोग सबसे ज़्यादा हमला कर रहे हैं कि ये इजराइल जा सकते हैं लेकिन मणिपुर क्यों नहीं जा सकते हैं। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।